नमस्कार। चलते समय आप घर से कुछ दूरी तय नहीं किए और आपको ऐसा लग रहा है कि आप हाँफ रहे हैं, आपकी सांस फूल रही है, आपका मन करता है थोड़ा बैठ जाएं, थोड़ा रेस्ट कर लें। इसके पीछे कहीं आपका ब्लड गाढ़ा तो नहीं हो रहा है। यदि आपका ब्लड गाढ़ा हो रहा है तो आपको हार्ट को इतना अधिक खतरा जिसे कहेंगे, क्योंकि Heart Attack की संभावना, Cholostrol की संभावना बहुत अधिक बढ़ जाती है। और यदि आप अपने Blood को नेचुरल तरीके से घर में ही कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसके द्वारा आप पतला कर सकते हैं और आपके हार्ट को आप मजबूत स्ट्रांग बना सकते हैं और अटैक आने की संभावना 100% ख़त्म हो जाती है, तो यह रेमेडी अपना लीजिए। मैं कल्पना राठौड़, एक प्रेशर एक therapist, diploma in alternative medicine. उपाय बहुत ही आसान और रिजल्ट 101%। इसके लिए आपको सुबह उठकर सबसे पहले दो कलियां लहसुन की ले लेना है और एक चम्मच शहद, उसमें लहसुन की कलियों को कुचल के डाल दीजिए और इसे खाली पेट चबा चबा कर खा लीजिए, क्योंकि इसमें यदि शहद मिल जाता है तो आपको इसको चबाने में भी आसानी हो जाएगी। और सभी जानते हैं कि Blood ko patla krne के लिए शहद और लहसुन बहुत ही इफ़ेक्टिव है। इसके साथ ही साथ एक रेमेडी और बता दे रही हूँ, आपको एक चम्मच अदरक का रस, अदरक को कुचल लीजिए और उसमें से रस निकाल लीजिए, उसमें दो चुटकी दालचीनी का पाउडर डाल दीजिए और एक चम्मच शहद उसमें मिला लीजिए। आप इसे भी सुबह खाली पेट ले सकते हैं, लेकिन इन दो रेमेडी में से आपको एक रेमेडी करना है। जो भी आपके पास चीज़ अवेलेबल है आप उसे कर लीजिए। और यदि आपको बहुत ही सुंदर रिजल्ट चाहिए तो आप अल्टरनेट डे एक दिन लहसुन वाला कर लीजिए, दूसरे दिन अदरक वाला रस जिसके साथ शहद मिलाकर आपने दालचीनी के साथ लिया है उसे कर लीजिए। फिर देखिए कितने सुंदर रिजल्ट। फिर आप आठ दिनों के बाद देखेंगे चलकर, फिर देखेंगे ना आप रुकेंगे, ना आप हाँफेंगे, ना आपकी सांस फूलेगी, क्योंकि आपके हार्ट में जो ब्लॉकेज थे, आपका ब्लड जो गाढ़ा हो रहा था वह पतला होना स्टार्ट हो जाएगा और आपका हार्ट हेल्दी और मजबूत कुछ ही दिनों में आप स्वयं अंतर महसूस करेंगे। अभी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसको शेयर करने की आवश्यकता है, क्योंकि हमारा खान पान बहुत अधिक बिगड़ चुका है, जिससे हमारे हार्ट में Cholostrol की प्रॉब्लम बहुत अधिक और ब्लॉकेज की प्रॉब्लम बढ़ रही है, जिससे अटैक अभी तो यंग एज में यह देखा जा रहा है। इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिए, कमेंट्स कर मुझे ज़रूर बताइए। चैनल को यदि पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें, ताकि आने वाले वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको सबसे पहले मिले। स्वस्थ रहें, फिट रहें, किसी तरह के हार्ट की परेशानी में न पड़ने के लिए इस उपाय को कर लीजिए और मुझे कमेंट्स कर ज़रूर बताइए। स्वस्थ रहें, मस्त रहें, खुश रहें। फिर मिलेंगे। नमस्कार।